जय हिंद दोस्तों, welcome back to TubeTALK. दोस्तों Gangubai Kathiawadi मूवी फ़िलहाल सिनेमाज में लगी हुई है और काफ़ी अच्छा धमाल मचा रही है, क्योंकि आलिया भट्ट की एक्टिंग का बहुत ही अच्छा फीडबैक जो है वो सभी जगह से निकल के आ रहा है कि आलिया भट्ट ने इस मूवी को बचाया है। और वहीं दोस्तों इसमें हमें अजय देवगन और विजय राज जैसे सपोर्टिंग कास्ट भी देखने को मिल रही है। तो इस वजह से दोस्तों फ़िलहाल Gangubai Kathiawadi को बहुत ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है थिएटर्स में। और दोस्तों जहाँ इस मूवी को फेब्रुअरी के लास्ट वीक में रिलीज़ किया गया था, उसके बाद मार्च के फर्स्ट वीक में कोई भी ऐसी मूवी नहीं आ रही है बैटमैन के अलावा जो सिनेमा में इस मूवी को थोड़ी सी भी टक्कर दे पाए, इसीलिए वो एक अच्छा खासा रन अपना कंप्लीट कर रही है। लेकिन फिर भी काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो इस मूवी को Gangubai Kathiawadi को सिनेमा में नहीं देखना चाहते थे, वो घर बैठकर ओटीटी पर देखना चाहते हैं और वो लोग ये जानना चाहते हैं कि आखिर इसका ओटीटी रिलीज़ डेट कब होने वाली है। तो दोस्तों अब Gangubai Kathiawadi की ओटीटी रिलीज़ कौन से प्लेटफॉर्म पे कौन से दिन होने वाली है, इसको जानने के लिए वीडियो को पूरा सुनना, कहीं भी स्किप मत करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना क्योंकि ऐसी इन्फॉर्मेशन मैं आपके लिए हमेशा लेकर आता रहता हूँ। और दोस्तों मार्च की क्या क्या रिलीजेज हैं इसका एक पूरा वीडियो मैं आपको बनाकर देख चुका हूँ, अगर आप वो देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि मार्च में आप कौन कौन सी ओटीटी और सिनेमा रिलीज को एक्सपेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों अब बात करें Gangubai Kathiawadi की, तो दोस्तों एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि ये मूवी 100 करोड़ क्लब को टच करेगी। उसका रीज़न ये है क्योंकि सिनेमाज में इसका भी अच्छा खासा रन चल रहा है और जैसे जैसे इसके अच्छे रिव्यूज़ को निकल के आ रहे हैं तब से लोग इसे सिनेमा में देखना चाह रहे हैं। और दोस्तों अभी तक की जो इन्फॉर्मेशन निकल कर आई है वो ये है कि इस मूवी का सिनेमा रन फ़िलहाल इतना अच्छा चल रहा है कि इसके क्रिएटर्स सोच रहे हैं कि इसके ओटीटी रिलीज़ को थोड़ा सा डिले किया जाए। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इसके ओटीटी जो राइट्स हैं वो Netflix के पास हैं और Netflix ने इन राइट्स को आज से 3-4 महीने पहले ही बाय करके अपने पास रख लिया था और उम्मीद कम थी इस मूवी के उस टाइम पे चलने की, क्योंकि जब कोरोना की वजह से सारे हॉल्स जो हैं वो थोड़ी लिमिटेड कैपेसिटी पे चल रहे थे, उस टाइम पे ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि Gangubai Kathiawadi को देखने के लिए शायद लोग सिनेमाज में कम आएंगे, इसलिए उस टाइम पे इसकी डील जो है वो Netflix के साथ फाइनल हो गई थी और तभी से सभी लोगों ने वर्डिक्ट दे दिया था कि ये मूवी एक फ्लॉप है। लेकिन ऐसा नहीं हुआ क्योंकि इस मूवी को काफ़ी अच्छा फीडबैक मिला, आलिया भट्ट को काफ़ी प्रॉमिसिंग फीडबैक मिला और उसके बाद से दोस्तों इसके रिव्यू के बाद से इस मूवी का जो रन है सिनेमाज में अब दिन ब दिन अच्छा होता जा रहा है। इस वजह से इसके क्रिएटर्स जिन्होंने पहले इसकी 4 टू 6 वीक्स की विंडो रखी थी सिनेमा रिलीज़ के बाद ओटीटी रिलीज़ की, अब उन्होंने इसको बढ़ाने का फैसला कर लिया है। ऑलमोस्ट ये तय हो चुका है कि ये मूवी अब आपको 4 या 5 वीक के बाद ओटीटी प्लेटफॉर्म Netflix पे देखने को नहीं मिलेगी। इनफैक्ट अब इसको एक्सटेंड करके 8 टू 10 वीक्स किया जा रहा है, यानी कि जहां 24 फरवरी को ये मूवी सिनेमाज में रिलीज़ हुई है 25 फरवरी को, तो वहाँ एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि एंड ऑफ मार्च तक आपको ओटीटी पर देखने को मिलेगी। लेकिन अब ऐसे चांसेस कम है क्योंकि Netflix से इसके जो प्रोड्यूसर्स हैं या क्रिएटर्स हैं वो चाह रहे हैं कि इसे एक्सटेंड किया जाए। तो दोस्तों आपको अब आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अगर आप इसे मार्च एंड में एक्सपेक्ट कर रहे थे मूवी को Netflix पे, तो ये शायद मिड ऑफ अप्रैल से पहले आपको किसी भी ओ टी टी प्लेटफॉर्म पे देखने को नहीं मिलेगी। इनफैक्ट कोई भी बड़ी मूवी जहाँ रिलीज़ नहीं हो रही है, इसके क्रिएटर्स यही चाह रहे हैं कि इसे ज़्यादा से ज़्यादा एक्सटेंड किया जाए इसका सिनेमा को, इसके सिनेमा के टाइम को। तो दोस्तों आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अब आपको अप्रैल मिड से पहले ये मूवी किसी भी ओ टी टी प्लेटफॉर्म पे देखने को नहीं मिलेगी और जब ये रिलीज़ होगी फिफ्टींथ अप्रैल के आसपास या उसके बाद, तो इसे सिर्फ आप Netflix पे देख पाएंगे। दोस्तों एक छोटी सी अपडेट देनी थी आपको Gangubai Kathiawadi की। Until I get back to the next video, it's goodbye from TubeTalk.